आप बताईए क्या हम लंबे हैं, या हम छोटे हैं, या हम हलके हैं, या हम भारी हैं, कैसे हैं हम सब तो आज इस lesson में हम यही पढ़ने वाले हैं इन इन इस lesson, students will learn about opposite words opposite words के बारे में भी आप सीखेंगे और हम देखेंगे कि इन चीजों को आप कैसे enjoy के साथ पढ़ सकते हैं तो चलिए, start करते हैं, तो यह रही आपकी पहली slide तो यहाँ पे कुछ words लिखे हैं, देखें मैं आपके सामने पढ़ रही हूँ और साथ में उसके हिंदी में भी मतलब बताऊंगी आप भी वहाँ मेरे साथ दोहराईए और मतलब को समझे short, छोटा, tall, उचा, big, बड़ा, heavy, भारी, light, हलका, hard, कठोर, soft, नर्म या मुलाया अब यहाँ पर देखें आप image में एक tree है, आप देख सकते हैं, एक उंचा है और एक छोटा है बड़ा tree है और एक छोटा tree है, तो वहाँ पर मैंने image के साथ compare करके लिखा हुआ है जिससे आपको समझने में भी आसानी होगी, a big tree and a small tree है ना, एक बड़ा पेड और एक छोटा पेड और उसके बाद नीचे कौन सी image है, क्या बना हुआ है, very good, यह है bag तो कैसी image है, a big bag and a small bag, एक बड़ा बैग और एक छोटा बैग, चलिए आके देखते हैं, यहाँ पर क्या image बनी हुई है, देखे, elephant और उसके उपर एक छोटी सी bird है, है ना, तो इसको कैसे पढ़ेंगे the bird is small, चीडिया कैसी है, small है, छोटी है, the elephant is big, हाथी बड़ा है, अब उसके नीचे की image में आप देख सकते हैं, बच्चों, image जो बनी हुई है, वो है tall और short की Mr. Patel is tall, Mr. Patel कैसे है, उचे है, है ना, लंबे है, और Mrs. Usha is short, Mrs. Usha कैसी है, चोटी है, यहाँ पर देखिए आप किस तरीके से compare हो रहा है, है ना, images के साथ आपको समझने में भी आसानी होगी, मजा रहा है ना, चलिए आगे देखते हैं, और अब यहाँ पर देखिए, क्या इस thing, और अमन कैसा है, पतला दुबला है, है ना, और देखिए, यहाँ पर image बनी हुई है, एक table की और एक chair की, तो क्या लिखा हुआ है मैंने, this table is heavy, यह table कैसी है, heavy है, यानि कि भारी है, that chair is light, वो chair जो है, वो हलकी है, light है, ठीक है, और यहाँ पर देखिए, exercise है, यहाँ प teacher, मतलब कि मैं जो word बोलूँगे, opposite word, आप मेरे साथ-साथ repeat करेंगे, उसको दोहराएंगे, ठीक है, ताकि आपको इन opposite words को याद करने में आसानी हो, ठीक है, तो मेरे साथ आप भी दोहराईए, tall, short, एक बार फिर से, tall, short, fat, thin, fat, thin, top, bottom, top, bottom, big, small, big, small, long, short, long, short, hot, cold, hot, cold, dry, wet, dry, wet, hard, soft, hard, soft, ठीक है, और यहाँ पार और exercise work है, ठीक है, look at the picture below, choose the correct answer and rewrite the sentences, ठीक है, आपको यह pictures देखनी है, pictures में, क्या है, दो लोग दिख रहे हैं, रामू और सोमू, ठीक है, एक example यहाँ पे दिया हुआ है, आपको choose करने का काम करना है, इसमें बच्चों, ठीक है, choose करना है, मतलब किसमें choose करना है, जो words bracket में लिखे हुए है, उसमें से सही जवाब आपको choose करके, फिर से rewrite करना है, तो देखे एक example, मैं आपको बता रहे हूँ, रामू is tall, जैसे कि image में भी आप देख सकते हैं, रामू जिसका नाम है, वो थोड़ा ज्यादा, लंबा है, ठीक है, और सोमू is, सोमू क्या है, tall है कि short है, तो obviously जैसे कि आप image देखके समझ पा रहे हैं कि सोमू तो short है, तो answer हमन मैं फिर से लिखा, सोमू is short, तो वैसे ही फिर से, नीचे में है, मीरा, देखो नीचे दो images बने हैं, दो girls की मीरा और लता, ठीक है ना, मीरा is fat और thin, दो option मैंने दे हुए हैं ब्रैकेट में, मीरा कैसी है, fat है कि thin है, image देखके वो आपको पता चल जाएगा बच्चों कि मीरा जो है वो fat है कि thin है, तो answer हो गया, मीरा is thin, लता is fat और thin, अब लता कैसी है, वो fat है कि thin है, वो भी image देखके आपको पता चल रहा है कि लता तो fat है, तो answer हम लिखेंगे, लता is fat, देखते हैं आगे क्या है, तो अच्छा हाँ, यहाँ पर देखिए, rat है, rat के आगे मैंने ब्रै image के सामने तो obviously वो small ही है, a rat is small, an elephant is big or small, और elephant कैसा है, big है कि small है, right, elephant is big, बहुत बढ़िया, आप बहुत सही जा रहे हो, बहुत अच्छी कोशिश चल रही है आपकी, तो images के मापड़ाम से आपको यह concept जो है, वो और अच्छे से clear हो जाएगा है, बक्टर यह opposite word का concept है, जो आपको तस्वीरे देखकर यह चीज़ें दिमाग में बहुत जल्दी बैठती है, तो आपको भी यह concept clear हो रहा होगा, ऐसा मुझे उम्मीद है, आगे देखने चलिए, listen to the instruction of your teacher and draw the picture, है न, यहने कि आप मुझे सुनिए, मैं आपको क्या instruct कर रही हूं, क्या निर्देश दे और उसके हिसाब से आपको picture draw करनी है, picture बनानी है, तो पहले cap की, मैंने image यहाँ पर डाली है, और क्या लिखा है, draw a small cap near the big cap, जो image है, वो big cap की है, तो आपको एक small cap बनानी है, small का मतलब तो आप समझे गया है, कि small मतलब छोटा है, है न, तो जो यह big cap है, उसके बगल में आप क्या करेंगे, small cap की picture draw करेंगे, फिर नीचे, draw a small bucket at the bottom of the tree, तो जो यह पेड़ है, उसके नीचे आपको छोटी सी बाल्टी की image आपको बनानी है, पेड़ के नीचे, चिक है, और तीसरा क्या है हमारे पास, draw a short rope near the big rope, चिक है, यहाँ पर जो हमारी rope है, उसके पास आपको एक छोटी rope की image draw करनी है, उसके आगे देखते हैं, चलिए, यह फिर से हमारे पास आया है, जो मैंने आपको पीछे बताया, यह जस्ट उसी का answer है, इस तरीके से आप भी image draw करेंगे, big tree, उसके नीचे small bucket draw करनी है, यह rope है, उसके नीचे बड़ी सी rope है, हमारे पास, लंबी rope है, उसके नीचे आपको यह short rope draw करनी है, यह बड़ी cap है, big cap है, उसके पास आपको एक small cap draw करनी, इस तरीके से आप भी करेंगे, और यह देखिए, match the images to their opposite images, ठीक है, यहाँ जो image दिये गए हैं, उनके opposite images से आपको match करना है, जैसे कि अभी हमने पिछली slide में देखा है, big cap, तो आ आप कहां जाएंगे, small cap, long rope, तो आप कहां जाएंगे, short rope, big bag, तो आप किस के साथ उसको match करेंगे, small bag के साथ, ठीक है न बच्चों, चलिए, आपके देखते हैं, आगे की slide में क्या है, यह देखिए answer मैंने करके दिखाया है, यहाँ पर, big cap के साथ, small cap, long rope के साथ, short rope, और big bag के साथ हैं, आपका small bag, तो यह देखिए, यह आपके लिए homework है, ग्रीक आ रहे है, इसमें आपको क्या करना है, draw lines to match the opposite word, यह जो अलग-लग शब्द दिये हैं, चीक है न, जिसको हम हिंदी में विरुद्धार्ती शब्द भी कहते हैं, इनको आपको match करना है, opposite words को, तो यह द fast, तेज, soft, नर्म्यमुलायम, high, उचा, अब दूसरे साथ के words देख लेते हैं, short, छोटा, slow, दीरे, hard, कड़ा या कठोर, low, नीचा, small, छोटा, cold, ठंडा, चीक है, तो मैंने आपको मतलब भी बता दिया, अब आप आप आसानी से match कर सकेंगे, homework, और जैसा कि आज हमने इस lesson म किसके बारे में पढ़ा बच्चो, opposite word के बारे में, तो आप अच्छा से समझ गए होंगे, opposite word क्या है, यानि कि जब हम compare करते हैं, एक अगर मोटा है, तो दूसरा पतला है, ठीक है, बिल्कुल उससे अलग, उससे उल्टा, इसको कहते है, opposite word, जैसे कोई मोटा है, कोई पतला ह ठीक है, कोई बड़ा है, कोई छोटा है, कुछ उंचा है, तो कुछ नीचा है, तो ऐसे words जहां पर आते हैं, जैसे big के साथ small आया, ठीक है ना, long के साथ short आया, hot के साथ cold आया, just opposite meaning, मतलब उनके मतलब भी अलग, तो ये words क्यालाते हैं, opposite word, तो आज इस lesson में हमने इसके बारे नेक्स lesson में, तब तक के लिए, धन्यवाद